सल्मान खान और आयूश शर्मा की फिल्म अंतिम की शूटिंग तकरीबन खत्म बहुत जल्द आएगी रिलीज डेट अक्टर सल्मान खान अपने जीजा आयूश शर्मा का बॉलिवुड में करियर बनाने में जुटे हैं आयूश के लिए उन्होंने अंतिम नाम की फिल्म बनाई है और इस फिल्म में वो खुद भी काम कर रही है बता दे कि टीम मुंबे के बहारी इलाकों में बचे हुए पैच वर्क को पूरा कर रही है ऐसे में फैंस के लिए खुशे की खबर है कि टीम जल्द ही फिल्म का फर्स लुक पोस्टर के साथ रिलीज डेट की अनौंसमेंट भी कर सकती है इस फिल्म में सल्मान खान और आयुशर्मा के अलावा साई मांजरेकर और प्रग्या जैस्वाल भी लीड डूल में नजराएंगी इसके साथ ही फैंस को फिल्म में फुल आक्शन ठ्रिलर देखने को मिलने वाला है फिल्म का डिरेक्शन महीश मांजरेकर कर रहे हैं और सल्मान खान फिल्म्स के बैनर तले अंतिम बनाई गई है बता दे कि ये फिल्म 2018 की मराथी फिल्म मुल्शी पैटन पर बेस्ड है दरसल मांजरेकर ने हाल ही में खुलासा किया कि फिल्म की रिलीस डेट को कुछ समय के लिए पोस्पॉन कर दिया गया है क्योंकि उन्हें लगता नहीं कि ऑक्टूबर या उसके बाद में सिरिमा घरों के खुलने की कही न कही कोई गुंजाईश है और ऐसा लग भी रहा है कि मांजरेकर ने जो भी कहा सही कहा क्योंकि महाराश्यो सरकार अनलॉकिंग प्रक्रिया में कुछ धील दे सकती है दरसल सल्मान ने पिछले साथ दिसंबर में सोशल मीडिया पर फिल्म का एक टीजर फ्रांस के साथ शेर किया था प्रिव्यू में फिल्म के दो एक्ट्रस के बीच एक गर्म युद्ध द्रिश शामिल था फिल्म की कहानी उन ग्रामीनों के इलाकी के इर्द गिर्द है जो अपनी जमीन कम कीमत पर बेजते हैं और पैसे खर्च करते हैं सल्मान खान के वर्ग फ्रंट के बात करें तो अंतिन दुफाइनल तुरुट के अलावा सल्मान टाइगर थ्री पर इमरान हाश्मी और केटरीना कैफ अभिनित काम कर रही हैं उनकी पास किक टू और कभी एद कभी दिवाली जैसी बड़ी फिल्मे भी है